अम्मा तुन्हा पता है मैं क्या चाहता है जब भी उसने मुझे कुछ माँगा है तो मैंने पूसस दिया है लेकिन ये मैं उसे नहीं दे सकती काजोल की अपकमिंग फिल्म सलाम वेंकी का ट्रेलर आ गया है ये काफी बढ़िया है सलाम वेंकी की कहानी एक मा और उसकी बेटे के बारे में है ट्रेलर की शुरुवात काजोल की केरदार सुजाता और उसके बेटे वेंक्टेश उर्फ वेंकी के बीच बात चीज से शुरू होती है वेंकी एक बड़ी बिमारी का शिकार है और वीलचेयर पर है सुजाता के चेहरे पर उसे लेकर के परिशानी साफ देखी जा सकती है सुजाता और वेंकी फिल्म आनंद के डैलोग बाब मोशाय जिन्दगी लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए को अपनी जिन्दगी के मंदर को लेकर जी रहे है सुजाता अपने बिमार बेटे की जिन्दगी को बड़ा बनाना चाहती है यह जिन्दगी मुश्किल है और कई बार परिशानियों और चैलेंजस से भरी है लेकिन मा बेटे ने तो हार ही नहीं मानना सीखा और वो हर चीज का सामना पास्ते हुए विन की मा सुजाता के सामने एक विश रखता है जो वो पूरा नहीं करना चाहता है हो सकता है कि वो इच्छे मृत्य के मांग कर रहा हो लेकिन बच्चे के लिए लड़ाई लड़ने में तो हर मा आगे रहती है कुछ ऐसा ही सुजाता करने वाली है इस फिल्म में आपको बड़ी जिन्दकी जीनी की प्रेड़ना दायत इमोशनल कहानी देखने को मिलेगी अपनी आखरी सांसे गिंता हुआ एक लवेबल बेटा उस बेटे की आखरी ख्वाईश पूरी करती हुई एक बहादुर्मा और इमोशनल फैमिली ड्रामों का दिवाना हमारा मीडिया आई तिंक जोर का जटका देरे से लगे दो तुमने सब कुछ पहले से ही सोच रखा है टाइम फोड़ा कम है ट्रेलर की आखरी सीन में आपको आमिर खां से मिलने का भी मौका मिलेगा आमिर खां इस फिल्म में कैम यू कर रहे हैं उन्हीं काजूल के पीछे खड़े होकर उन्हीं निहारते हुए देखा जा सकता है 2006 में आमिर और काजूल फिल्म फना में आखरी बार एक दूसरी के साथ बड़ी परदे पर आये थी 16 साल बाद बड़ी पर एक बार फिर से इस स्टार जोड़ी को उनकी फैंस देख सकेंगे फिल्म सलाम वेंकी में काजूल और आमिर खां के अलावा एक्टर विशाल जेटवा नजर आने वाले हैं विशाल ने सुजाता की बेटे वेंकी का रूल निभाया है इससे पहले वो मरदानी टूमी सीरियल किलर के रूप में देखे गए थे इस फिल्म के साथ साथ एक्टरिस रेवती अपना बतोर डिरेक्टर डेब्यू कर रही है फिल्म सलाम वेंकी की कहानी असल जिन्दकी की घटना और इंसानों से ली गई है ये फिल्म 9 दिसमबर 2022 को रिलीस होगी उन्हे तुमजे जीना सिखाया है सुपमैन की तरह सारी सारी आर नौल की तरह सारी